नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल veterinary study में। और दोस्तों lsa और ahdp एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए आज की अपनी सब्जेक्ट है veterinary extension education, पशु प्रचार प्रसार शिक्षा, जिसका पार्ट थ्री आज हम पढ़ रहे हैं और देखेंगे ओनली हंड्रेड परसेंट इम्पोर्टेंट और नब्बे परसेंट एग्जाम में आने के चांस रहते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर विजिट करना और जो साथी अब तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं वो भी जरूर जुड़ जाए। और शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पशु प्रचार प्रसार जो आपकी सब्जेक्ट है उसके AHDP 1st year की जो कोर्स है ये, जिसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख रहे हैं। और ये lsa एग्ज़ाम तैयारी के लिए और ahdp वालों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं अपने क्वेश्चन को। तो दोस्तों जो अपना फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कि कृषि और पशुपालन को साथ साथ करना क्या कहलाता है। देखिए दोस्तों ये जो क्वेश्चन है वो आपने पहले ही इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में भी पढ़ा था एग्रीकल्चर वालों ने, कि जो खेती और पशुपालन दोनों को एक साथ करना क्या कहलाता है। तो वो क्या कहलाता है, तो मिश्रित कृषि कहलाता है। क्या कहलाता है, मिश्रित कृषि। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गाय बछड़े बैल को रखा जाता है। अब देखिए दोस्तों जो निम्नलिखित जो ऑप्शन दे रखे हैं उनमें से गाय बछड़े बैल को किसमें रखा जाता है। हालांकि रखा तो सब में जाता है, लेकिन गाय बछड़े और बैल इन तीनों को, ठीक है दोस्तों, किसमें रखा जाता है, तो उसको हम गौशाला और गौसदन इन दोनों में रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो राइट राइट आंसर जो है अपना है डी, दोनों A and B. Next question की गौशाला के बारे में सत्य कथन है। अब देखिए दोस्तों हमें जो गौशाला है, जो गौशालाएं होती हैं उनके बारे में निम्नलिखित में से जो है सत्य कथन बताना है। तो जो गौशाला होती है वो यह एक चैरिटेबल संस्था है जो कि लोगों के सहयोग से कार्य करती है, ये भी राइट है। गौशाला में उत्पादक जानवरों को रखा जाता है। जी दोस्तों उत्पादक जानवरों को भी रखा जाता है और अनुत्पादक जानवरों को भी रखा जाता है। गौशाला में गाय बछड़ा बछड़े एवं बैल को रखा जाता है। ये भी राइट है कि गौशाला जो होती है उसमें सभी तरह के पशुओं को रखा जाता है, जिसमें गाय बछड़ा बछड़ी बैल सभी आते हैं। और लास्ट ऑप्शन है अपना उपरोक्त सभी। तो अपना जो राइट आंसर होगा वो है उपरोक्त सभी डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊँटों की संख्या के हिसाब से राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है। अब देखिए दोस्तों, इस प्रकार का जो एक क्वेश्चन है वो आपके पशुपालन से संबंधित भी है और जो एग्रीकल्चर सुपरवाइजर एग्जाम की जो तैयारी होती है उसमें भी ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जिसमें पूछा गया कि ऊँटों की संख्या के हिसाब से राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है, तो वो अपना है प्रथम स्थान। ठीक है दोस्तों, तो ऊँटों की संख्या में जो राजस्थान है वो अपना प्रथम स्थान रखता है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्राम आधार योजना की शुरुआत कौन से पंचवर्षीय जो योजना है उसमें हुई थी। तो जो आपकी जो ग्राम आधार यो, योजना है वो आपकी प्रथम पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी या फिर इसमें शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान का ऊन उत्पादन में देश में कौन सा स्थान है। अब देखिए दोस्तों, ये भी वही क्वेश्चन है ऊन के बारे में कि राजस्थान का देश जो भारत देश है उसमें ऊन उत्पादन में कौन सा स्थान रखता है, तो ये भी अपना प्रथम स्थान रखता है राजस्थान ऊन उत्पादन में अपने देश में। बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोसदन के बारे में सत्य कथन है। अब देखिए दोस्तों, जो गोसदन है मैंने आपको पहले बताया था गौशाला के बारे में, अब ये है गोसदन के बारे में। तो जो गोसदन जो होता है उसके बारे में हमें आ, सत्य कथन बताना है। तो यह दूरस्थ जंगलों में स्थित होता है, ये भी राइट है कि यह दूर के जंगलों में, जो दूर दूर जो जंगल होते हैं उनमें स्थित होता है और इनमें अनुत्पादक गोवंश को रखा जाता है। ये भी राइट है कि इसमें उन गोवंश को रखा जाता है जिनसे हमें कोई उत्पादन प्राप्त नहीं होता है। और अगला ऑप्शन है ये है कि जानवरों को चारागाह और हे पर पाला जाता है। ठीक है दोस्तों, जो जानवर रखे जाते हैं गौ सदन में उनको चारागाह और हे, जो अपना सूखा चारा होता है जिसको हम हे कहते हैं, जिसमें नमी की मात्रा बहुत ही कम होती है, उसके आधार पर इनको पाला जाता है, इन दोनों के आधार पर। ठीक है, हे को खिलाया जाता है और चारागाह में चरने के लिए ले जाया जाता है। तो जो अपना राइट आंसर होगा वो है उपरोक्त सभी, ये जो तीनों ही ऑप्शन है वो राइट है और अपना जो सत्य कथन है वो ये सभी है। तो, तो राइट आंसर होगा अपना उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाज एवं प्रसार कार्य की आधार इकाई है। देखिए दोस्तों, जो समाज और ये प्रसार की जो आधार इकाई है वो क्या है, तो वो है परिवार। ठीक है दोस्तों, फैमिली जो होती है ये परिवार, वो समाज और प्रसार का आधार इकाई होती है।
अगला क्वेश्चन है कि extension की मूल अवधारणा है। अब देखिए दोस्तों, जो extension जो सब्जेक्ट है अपनी, इसकी जो मूल अवधारणा है प्रसार। ठीक है दोस्तों, प्रसार की मूल अवधारणा क्या है तो वो है शिक्षा। ठीक है दोस्तों, एजुकेशन extension की मूल अवधारणा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्राम आधार योजना की शुरुआत हुई थी। अब ग्राम आधार जो योजना है जो प्रथम वर्ष में शुरू हुआ था, प्रथम पंचवर्षीय योजना में, उसकी जो शुरुआत है वो आपकी उन्नीस सौ बावन में हुई थी। अगला क्वेश्चन है कि ग्राम पंचायत का कार्यकाल कितना होता है? ये सबको पता होता है कि पाँच वर्ष का होता है ग्राम पंचायत का कार्यकाल। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचायती राज की शुरुआत देश में सबसे पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहाँ से की थी? देखिए दोस्तों, जो पंचायती राज है उसकी जो शुरुआत है देश में सबसे पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो शुरू की थी वो कहाँ पर की थी, इसके बारे में जो है क्वेश्चन पूछा गया है। तो वो अपनी जो है नागौर से। ठीक है दोस्तों, जो आपकी पंचायती राज व्यवस्था है वो आपके नागौर से शुरू की गई थी। कहाँ से? नागौर से। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी बहुत ही। और अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचायती राज की शुरुआत हुई थी। अब देखिए दोस्तों, जो नागौर से जो पंचायती राज की जो व्यवस्था शुरू हुई थी उसको, इसकी जो शुरुआत है वो कौन से सन या फिर कौन सी जो डेट है, तारीख है, वो उससे हुई थी। तो दोस्तों जो ये आपकी है दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ। ठीक है दोस्तों, कब से? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ से शुरू हुई थी, गांधी जयंती से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थार पार्कर के लिए केंद्रीय गाय प्रजनन फार्म कहाँ स्थित है? अब देखिए दोस्तों, जो आपके जो थार पार्कर जो गाय की नस्ल है उसका केंद्रीय गाय प्रजनन फार्म कहाँ पर स्थित है? तो ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। जो स्थित है अपना सूरतगढ़ श्री गंगानगर में। कहाँ पर है? सूरतगढ़ श्री गंगानगर में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय पशु चिकित्सा परिषद परिषद वीसीआई veterinary काउंसलिंग जो है आपका कहाँ पर जो इसकी स्थापना कब हुई? ठीक है दोस्तों, तो आपकी भारतीय पशु चिकित्सा परिषद की जो स्थापना है उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। ठीक है दोस्तों, उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी वीसीआई की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सबसे ज़्यादा सहकारी समितियां कहाँ स्थित है? देखिए दोस्तों जो आ, सहकारी जो समितियां होती है वो भारत में सबसे ज़्यादा कहाँ पर स्थित है? ठीक है दोस्तों, भारत में कहाँ पर स्थित है सबसे ज़्यादा जो सहकारी समितियां हैं जो, तो वो अपनी जो है गुजरात राज्य में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसार शिक्षा का सिद्धांत है। अब देखिए दोस्तों जो ये प्रसार शिक्षा का जो सिद्धांत है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि प्रसार शिक्षा है उसका जो मुख्य सिद्धांत है वो क्या है। तो ये प्रसार शिक्षा का जो मुख्य सिद्धांत है वो है अपना करके सीखना और देखकर विश्वास करना। जो भी प्रसार शिक्षा में बताया जाता है उसको हमें पहले करके सीखना है और देखकर विश्वास करना है कि वाकई में ये आ, सही है। तो जो अपना राइट आंसर होगा वो है अपना दोनों ए एंड सी। ठीक है दोस्तों, दोनों ए एंड सी, करके सीखना, देखकर विश्वास करना। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इम्पोर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि extension किसके बीच का जीवंत रिश्ता है। अब देखिए दोस्तों जो आपका extension जो है वो किन किन के बीच में जीवन का रिश्ता है। तो दोस्तों जो ये आपका ये वो है राइट आंसर प्रसार कार्यकर्ता और किसान के बीच में। जो प्रसार करता है किसी भी चीज़ का, उनका जो कार्यकर्ता है वो और किसान के बीच में का ये एक जीवंत रिश्ता है extension. नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है। ये सबको पता ही है कि जो हरित क्रांति है खेती से रिलेटेड, उनका जो फादर है, जनक है, उनको किसको कहा जाता है? तो उसको डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो हरित क्रांति है उसका जनक कौन है। देखिए दोस्तों उसमें भारत का जनक पूछा गया था, लेकिन इसमें केवल जनक को पूछा गया है। तो केवल जनक को पूछे तो उसमें हम नॉर्मन बोरलॉग आएगा, और अगर भारत का पूछे तो एम एस स्वामीनाथन आते हैं। तो दोस्तों आज हमने extension सब्जेक्ट के इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को देखा, इसका पार्ट थ्री हमने पढ़ा है और पार्ट वन टू इससे के पहले वीडियो में हमने अब पढ़ लिया था। तो दोस्तों आशा करूंगा कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कमेंट शेयर जरूर करना और हमारे यूट्यूब चैनल veterinary study से जुड़े रहिए। धन्यवाद।